हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए आज मैं लेके आ गई हूँ एक और नई रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे khajurpak. खजूर में कॉपर, सेलेनियम, मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होता है, जो हड्डियों को मजबूत रखने और उनसे जुड़े रोगों से बचाने के लिए बेहद ज़रूरी है। खजूर में विटामिन के भी भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारे खून को गाढ़ा होने से बचाता है। तो खजूर के इतने सारे फायदे हैं तो खजूर तो हमें खाने ही चाहिए। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं khajurpak. Khajurpak बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिए हैं एक कटोरी भर के काजू और एक कटोरी भर के बादाम। आप यहाँ पे कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो जो आपको पसंद हो। और इन्हें हमें पहले ड्राई रोस्ट कर लेना है। ड्राई रोस्ट करने से इनके अंदर जो मॉइस्चर है वो उड़ जाता है और ये अच्छे खासे क्रिस्पी हो जाते हैं और इन्हें कट करने में आसानी रहती है। तो यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक पैन ले लिया है और सबसे पहले मैं काजू को ड्राई रोस्ट करूँगी। काजू, बादाम और बाकी जो ड्राई फ्रूट्स हैं सबको रोस्ट करने में अलग-अलग टाइम लगता है। काजू जल्दी से रोस्ट हो जाते हैं और अगर ज़्यादा करेंगे तो जल जाएंगे। तो पहले हम काजू को रोस्ट कर लेते हैं और फिर बादाम को। बादाम को रोस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो काजू, बादाम और अगर बाकी जो ड्राई फ्रूट्स आप ले रहे हो तो सबको अलग-अलग रोस्ट कर लें। और इन्हें हमें एकदम लो फ्लेम पे रोस्ट करना है। फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं होनी चाहिए। अगर ये जल जाएंगे तो इसके अंदर जो विटामिन्स या फिर जो भी है वो सब भी जल जाएगा। तो इसे हमें ध्यान में रखना है और एकदम लो फ्लेम पे इसे हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। दो से तीन मिनट में अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाते हैं। यहाँ पे काजू बादाम अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, उन्हें मैंने निकाल लिया है। थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, बाद में हम उसे कट करेंगे। अब करते हैं आगे की तैयारी। khajurpak बना रहे हैं तो खजूर तो हमें चाहिए ही, लेकिन यहाँ पे कैसे खजूर हमें लेने हैं वो पहले देख लीजिए। तो यहाँ पे हमें एकदम सॉफ्ट वाले खजूर लेने हैं, क्योंकि ये जो सॉफ्ट खजूर होते हैं उनसे ये khajurpak बनाने में आसानी रहती है। अगर आप हार्ड वाले खजूर लोगे तो उसे मैश करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी। उसे पहले हमें मिक्सचर में क्रश करना होगा और खजूर को मिक्सचर में क्रश करने में बहुत परेशानी होती है, बहुत ही ये काम हार्ड हो जाता है। तो हमें आसान तरीके से khajurpak बनाना है तो ये सॉफ्ट वाले खजूर लेंगे तो आसानी रहेगी और हमारा khajurpak है वो फटाफट से बन के रेडी हो जाएगा। तो अगर पॉसिबल है तो सॉफ्ट वाले खजूर लें, टेस्ट में भी अच्छे लगते हैं और उसका टेक्सचर भी अच्छा होता है और इससे khajurpak आसानी से भी बन जाता है। तो खजूर में से सबसे पहले हमें ये जो सीड्स है वो निकाल लेने हैं। तो यहाँ पे मेरे पास 500 ग्राम का जो डब्बा था उसमें से मैंने आधे से ज़्यादा खजूर ले लिए हैं, मतलब कि 300 ग्राम जितने खजूर मैंने ले लिए हैं। यहाँ पे थोड़ा मेजरमेंट इधर उधर हो जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन हमें इतना ध्यान रखना है कि ड्राई फ्रूट के कंपेरिजन में खजूर थोड़े से ज़्यादा होने चाहिए। अगर आप इतना ध्यान रखोगे तो आपका khajurpak भी बढ़िया बनेगा। तो चलिए सारे सीड्स मैंने निकाल लिए हैं और अब कर देते हैं गैस की फ्लेम को ऑन। वही वाला पैन फिर से ले लिया है और उसके अंदर डाल दिया है दो चम्मच भर के घी।
घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए, फिर उसके अंदर डाल देंगे खजूर, जिसे हमने पहले से ही सीड्स निकाल के रेडी कर लिया है। अब लो फ्लेम पे इस खजूर को हमें मैश करना है तो फ्लेम को एकदम लो रखना है और इस तरह स्पैचुला से इसे हम मैश करेंगे। ये खजूर एकदम सॉफ्ट है तो इजीली मैश हो जाएँगे और इकट्ठा हो जाएँगे। अगर आप हार्ड वाले खजूर ले रहे हो तो उसे थोड़ा सा मिक्सचर में क्रश कर लीजिए। थोड़ा सा टाइम लगेगा मिक्सचर में, लेकिन हो जाएगा। और अगर आप इस तरह के सॉफ्ट खजूर ले रहे हो तो मिक्सचर में उसे क्रश करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये इस तरह इजीली पैन में ही मैश हो जाएँगे और इकट्ठा हो जाएँगे। तो ये देखिए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और इसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। तो इस तरह का टेक्सचर आ जाए तब तक हमें उसे मैश करना है। और अब इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। और अब ड्राई फ्रूट्स भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं तो उसे हम पीसेस में कट कर लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स को हम थोड़े मीडियम पीस में कट करेंगे, एकदम फाइन चॉप नहीं करेंगे। थोड़े से पीसेस बड़े होंगे तो जब हम खाएँगे तो उसका क्रंच मुँह में आएगा तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो यहाँ पे आप जितने भी ड्राई फ्रूट्स ले रहे हो उसे मीडियम पीसेस में कट करें। ऐसा करने से ये जो khajurpak है वो बहुत बढ़िया बनेगा और खाने में बहुत ही मज़ा आएगा। तो ये देखिए काजू को मैंने कट कर लिया है तो आप देख सकते हो कि मैंने बहुत फाइन चॉप नहीं किया है, थोड़ा सा उसका पीसेस मोटा मोटा रखा है। तो इसे इस तरह मीडियम साइज़ में हमें चॉप कर लेना है। तो अब काजू तो चॉप हो चुके हैं तो बादाम को भी मैं इसी तरह चॉप कर लूँगी। ये khajurpak जो हम बना रहे हैं वो खाने में टेस्टी तो है ही, लेकिन साथ में बहुत हेल्दी भी है। इसके अंदर हम घी या फिर तेल का ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे तो ये बहुत ही हेल्दी बनेगा। अगर आप रोज़ एक पीस खा लेंगे तो इसके अंदर से आपको विटामिन, प्रोटीन भरपूर मात्रा में मिलेंगे और ये सेहत के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए यहाँ पे मैंने बादाम को भी कट कर लिया है और अब हम recipe को आगे बढ़ाते हैं। अब फिर से गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और वही पैन में फिर से ले लेंगे दो चम्मच भर के घी। तो टोटल यहाँ पे हमें चार चम्मच घी चाहिए। अब हमें चाहिए गोंद। तो यहाँ पे मैंने खाने वाला गोंद लिया है और ये तकरीबन 50 ग्राम जितना गोंद है। अगर आप चम्मच से नापे तो चार से पाँच चम्मच जितना गोंद है। तो इसे हमें एकदम लो फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। अगर आपके पास बड़े पीसेस वाला गोंद है तो उसे तोड़ के छोटा कर लीजिए और फिर फ्राई करिए। अगर आप बड़े ही गोंद को फ्राई करोगे तो बीच में से कच्चा रह जाएगा और दांतों में चिपकेगा। तो इस बात का हम यहाँ पे ध्यान रखेंगे और अब पैन के अंदर डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने पहले से ही रोस्ट करके रखे हैं। पैन के अंदर थोड़ा सा घी बचा था तो मैंने गोंद को साइड में कर लिया है और जो घी था उसके अंदर ड्राई फ्रूट्स को डाल दिया है और इसे अच्छे से दो मिनट के लिए हमने फिर से रोस्ट कर लिया है। और अब इसके अंदर डालेंगे चार से पाँच चम्मच जितना नारियल का बुरादा। इससे khajurpak का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है और इसे भी हमें एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। ये सारा प्रोसेस हम एकदम लो फ्लेम पे करेंगे, फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं रखेंगे। अब इसके अंदर डाल देंगे खजूर जो हमने मैश करके रखा है और अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
खजूर के साथ सारे ड्राई फ्रूट्स और गोंद अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। इस स्टेज पे आप इसके अंदर इलायची पाउडर और जायफल को भी घिस के डाल सकते हो, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। लेकिन मेरे बच्चों को ये टेस्ट पसंद नहीं है। एक को जायफल का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है तो दूसरे को इलायची का। तो मैंने इसे स्किप कर लिया है, लेकिन अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो ये देखिए, सब कुछ मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ कर लिया है। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बटर पेपर और इसके ऊपर ये सारा मिक्सचर मैं निकाल लूँगी। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो थाली या फिर कोई ट्रे को घी से अच्छे से ग्रीस कर लीजिए और उसके ऊपर ये मिक्सचर डाल दीजिए। ऊपर से कटोरी या फिर स्पैचुला से उसे अच्छे से प्रेस कर देना है और उसे पीसेस में कट कर लेना है। तो इस तरह भी आप उसे बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं इसे सिलेंडर शेप में बना रही हूँ क्योंकि मुझे इसके गोल पीसेस चाहिए। गोल पीसेस देखने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। अगर आपके बच्चे नहीं खा रहे हैं तो भी इसे देख के खाने लगेंगे, क्योंकि ये सेहत के लिए बहुत ही बढ़िया है, तो बच्चों को खिलाना तो बहुत ही ज़रूरी है। तो ये देखिए, बटर पेपर के ऊपर मैंने इस तरह इसे डाल दिया है और इस तरह रोल कर दिया है। ये रोल अभी थोड़ा मोटा है, मुझे थोड़ा पतला रोल चाहिए, तो मैं इसे अभी और रोल करूँगी। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे रोल कर सकते हो। इसे एकदम हल्के हाथों से रोल करेंगे, बहुत प्रेस नहीं करेंगे। अगर प्रेस करेंगे तो कहीं कहीं पे ये दब जाएगा और इसका शेप अच्छा नहीं आएगा। तो ये ध्यान रखिए कि आप एकदम हल्के हाथों से इसे रोल कर रहे हो। तो ये देखिए, ऑलमोस्ट मैंने इसे रोल कर लिया है। कहीं पे भी आपको लगे कि ये थोड़ा सा मोटा है तो उसे उस जगह से फिर से दबा के रोल कर लीजिए। तो आप इस तरह करोगे तो आपका भी रोल अच्छे से इजीली बन जाएगा। तो ये देखिए, एकदम अच्छे से हमारा रोल एकदम रेडी हो चुका है। और अब इसे सजाने के लिए मैंने ले लिए हैं पिस्ता और ये जो खसखस आता है वो। इससे ये देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा और खाने में तो टेस्टी लगेगा ही। कोई भी चीज़ अगर आंखों को पसंद आती है तो मुंह को तो पसंद आती ही है। तो इसे थोड़ा सा डेकोरेट करना ज़रूरी है ताकि देखने में अच्छा लगेगा तो खाने में भी अच्छा ही लगेगा। तो ये देखिए, साइड साइड्स में मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और ये जो खसखस है उसे फैला दिया है, उसे स्प्रिंकल कर लिया है। और अब ये जो रोल है उसे एकदम हल्के हाथों से हमें फिर से रोल करना है ताकि ये पिस्ता और खसखस है उसके ऊपर अच्छे से चिपक जाए। इसे बहुत प्रेस करके हमें रोल नहीं करना है, एकदम हल्के हाथों से करेंगे। बहुत प्रेस करके करेंगे तो सारा ये जो खसखस और पिस्ता है उसके अंदर चला जाएगा और बाहर दिखेगा नहीं और दिखने में इतना अट्रैक्टिव नहीं लगेगा। तो हमें एकदम हल्के हाथों से इसे रोल करना है फिर से। तो ये देखिए, सब कुछ अच्छे से रोल हो चुका है। पिस्ता और खसखस उसके ऊपर अच्छे से चिपक गए हैं और देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अब इसे फ्रिज में एक या आधे घंटे के लिए रख देंगे सेट होने के लिए। आधे घंटे में अच्छे से सेट हो जाएगा और इसे निकाल लेंगे। फ्रिज में रखने से ये रोल थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा और इसे कट करने में आसानी रहेगी और उसके पीसेस भी बढ़िया निकल के आएंगे। तो इसे फ्रिज में रखना ज़रूरी है। अगर आपको इस तरह के पीसेस चाहिए तो फ्रिज में ज़रूर रखें। तो ये देखिए कितनी आसानी से कट हो रहा है हमारा ये रोल और इसके पीसेस भी बढ़िया तरीके से निकल के आ रहे हैं।
यहाँ पे आप एकदम शार्प चाकू यूज़ कीजिए। चाकू एकदम शार्प होगा तो उसके पीसेस भी बढ़िया निकल के आएँगे। तो ये देखिए, सारा रोल ऑलमोस्ट मैंने कट कर लिया है और इसे आप इस तरह भी कट कर सकते हो, जिस तरह हम सब्ज़ियाँ काटते हैं उस तरह भी उसे कट कर सकते हो। तो देखिए कितना इजीली ये कट हो रहा है और देखने में तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। इसे तो देखते ही बच्चे और बड़े सब इसके ऊपर टूट पड़ेंगे। ये देखिए, मैं आपको एकदम पास से दिखाती हूँ। इसके अंदर जो ड्राई फ्रूट्स हमने डाले थे और गोंद डाला था, एकदम अच्छे से दिख रहा है। और ये जो गोंद का क्रंच है वो खाने में आएगा तो बहुत ही टेस्टी लगता है, तो गोंद तो ज़रूर ही डालिएगा। तो आपने देखा कि मैंने कितनी आसानी से ये khajurpak बना लिया है। तो कोई भी बिगनर्स होगा तो वो भी उसे इतनी आसानी से बना लेगा। मैं और कृषा तो टूट पड़े हैं इसके ऊपर, बहुत ही टेस्टी बना है और जिस तरह मार्केट से लेके आते हैं उसी तरह का ये लग रहा है। तो आपको आज की ये recipe कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।